Question number two, the volume of the cube is increasing at the rate of 8 centimetre cube per second. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है volume of the cube D V over में डी टी हमें गिवन है 8 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड। अब आपके दिमाग में बात आ रही होगी कि वहाँ तो लिखा नहीं with respect to time T, आपने कैसे लिख दिया नीचे डी टी? बिल्कुल सही बात है, लिखा तो वहाँ पे नहीं है, लेकिन गिवन क्या है हमारे पास, is equal to 8 centimetre cube per second. Per second, second क्या होता है हमारा, टाइम का यूनिट होता है, तो डी टी। समझ में आती है बात ये? तो कोई कई बार गिवन ना भी हो तो ये गिवन होता है, तो ये ईजीली हमें बता देता है कि हमें डी टी लिखना है या कुछ और लिखना है, क्या लिखना है, ठीक है। यहाँ पे पहुँच गए हम, हमें ये गिवन है और हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है कि बताओ कि rate of how fast the surface area increase when the length, वो छोड़ो, how fast the surface area increase, surface area को एस मान लो, ठीक है, तो डी एस ओवर में डी टी हमें फाइंड करना है। और सरफेस एरिया क्या होता है क्यूब का, सिक्स एक्स स्क्वायर, बस हो गया हमारा आंसर। हुआ नहीं हुआ? देखो लिख दो यहाँ पे पहले तो volume of cube is equal to V मान लेते हैं, ठीक है, वी जो कि होता है हमारे पास एक्स क्यूब, ठीक है, एक्स हमारा साइड है, साइड ऑफ क्यूब है एक, ठीक है, तो ये पहुंच गया यहाँ पे। यहाँ से हम D V over D T निकाल लेंगे, तो D V over D T क्या आएगा हमारे पास, और यहाँ लिख दो यहाँ पे डी वी ओवर में D T is equal to क्या, एट, एट क्यूबिक पर सेकेंड, ये हमारे पास गिवन है, ये गिवन है हमारे पास, ठीक है ना। तो अब हम इसकी वैल्यू फाइंड कर लेंगे, क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, एक्स क्यूब को करो डिफ्रेंशिएट टी के रिस्पेक्ट में, एक्स क्यूब का आएगा हमारे पास थ्री एक्स स्क्वायर, फिर हम एक्स को करेंगे डिफ्रेंशिएट टी के रिस्पेक्ट में, तो हमें D x by D T मिलेगा, क्योंकि ये दोनों अलग अलग है, एक्स अलग है टी अलग है, ठीक है, ये मिलेगा हमें। अब हमारे पास बताओ ये वैल्यू है कि नहीं हमारे पास, ये वी है यहाँ पे यार, D V over D T, ये वैल्यू है कि नहीं हमारे पास, बिल्कुल है, ये तो हमें गिवन ही है, तो ये पुट कर दो यहाँ पे, तो हमारे पास क्या है, हमारे पास three x square D x over में डी टी, ये वाला इक्वल टू इक्वल टू इसकी वैल्यू हमारे पास एट है, तो एट लिख दो यहाँ पे। तो यहाँ से मेरे पास डी एक्स ओवर में डी टी की वैल्यू क्या आएगी, इसकी वैल्यू क्या आएगी, एट ओवर में ये एट डिवाइड में three x square, three x square, okay, यहाँ तक पहुँच गए। तो हमने यहाँ से D V over D T की वैल्यू फाइंड कर ली है और उससे हमने वैल्यू गिवन थी उससे हमने D x by D T की वैल्यू फाइंड कर ली है। ये हमें यूज़ करना है अब, ये हमारा ब्रह्मास्त्र है। कैसे, देखो अब हमें पता है कि surface area, surface area of cube क्या होता है हमारे पास, सिक्स एक्स स्क्वायर होता है, है ना, इसको एस मान लो, ठीक है। तो डी एस ओवर में डी टी क्या आएगा हमारे पास, जल्दी से बताओ, हमें यही तो फाइंड करना है। तो ये क्या आएगा हमारे पास, इसको डिफ्रेंशिएट कर दो विद रिस्पेक्ट टू टी, तो सिक्स इंटू में टू एक्स, तो हमें ट्वेल्व एक्स मिल जाएगा, फिर हम एक्स को करेंगे डिफ्रेंशिएट तो हमें d x by d t मिल जाएगी वैल्यू। अब यहाँ से मुझे बताओ क्या इसकी वैल्यू है हमारे पास? इसकी वैल्यू बिल्कुल है, इसकी वैल्यू तो हमने निकाली है अभी पूरी ये करके हमने। क्या है इसकी वैल्यू? इसकी वैल्यू एट ओवर में थ्री एक्स स्क्वायर है, तो टी ट्वेल्व इंटू में ये वाला एक्स, फिर इंटू में d x by d t जो कि हमारे पास ये है एट ओवर में थ्री एक्स स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई कर लो, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया और थ्री से ये ट्वेल्व कैंसिल हो गया, फोर आ जाएगा यहाँ पे, तो थर्टी टू ओवर में एक्स हमारे पास d s by d t की वैल्यू आ गई। और हमें हमें किस पॉइंट पे फाइंड करना है वो हमने छोड़ा था, पढ़ा नहीं था उसको। How fast the surface area increase when the length of a edge edge is 12 centimetre. मतलब हमारे पास लेंथ ऑफ द एज कितना दे रखा है डी टी, हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या गिवन है, एज मतलब साइड होता है, तो कितनी गिवन है हमारे पास एक्स इज इक्वल टू कितने पे चेक करना है हमें, ट्वेल्व सेंटीमीटर पे करना है, तो ट्वेल्व, तो बस जहाँ पे भी एक्स हो वहाँ पे ट्वेल्व पुट कर दो, तो थर्टी टू ओवर में ट्वेल्व क्या आएगा हमारे पास, आएगा हमारे पास कैंसिल हो रहा है ये टू से हो रहा है फोर से हो रहा है, तो एट ओवर में थ्री आएगा ना, तो एट ओवर में थ्री, ठीक है। और यूनिट क्या लिखूँ यहाँ पे मैं, ऊपर क्या है सरफेस एरिया, सरफेस एरिया क्या होता है हमारे पास सिक्स एक्स स्क्वायर, साइड का होल स्क्वायर, साइड का होल स्क्वायर मतलब सेंटीमीटर स्क्वायर, ओवर में डी टी टाइम, तो ओवर में एस, तो हमने यूनिट भी लिख दी, ये हमारा आंसर कंप्लीट हो गया। ओके।